अब यहाँ पर एक बात शायद ही किसी यूट्यूब डॉक्टर्स ने आप लोगों को आज तक बताया होगा कि सिर्फ नुफुल लूटिया मदर टिंचर को ही इस्तेमाल करने से आपका काम नहीं चलने वाला। आपको नुफुल लूटिया के साथ साथ उसकी जो कॉम्प्लीमेंट्री ड्रग है उसको भी आपको ऐड करना पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों, नुफुर लूटिया Homeopathic medicine sexual problem के अंतर्गत कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, इसको कौन कौन सी सिम्टम्स के आधार पर यूज करना चाहिए, इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, क्योंकि हम लंबे समय से नुफुल लूटिया को इस्तेमाल कर रहे हैं अपना सेक्स प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, लेकिन हमें उस तरह का परिणाम नहीं मिला जिस तरह का परिणाम डॉक्टर्स बताते हैं यूट्यूब पे। तो एक तरह से लोगों का कहना होता है कि क्या सर ये मेडिसिन काम नहीं करती है, ऐसे ही आप लोग वीडियोस बनाते हैं यूट्यूब पे। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि दोस्तों नुफुल लूटिया जो Homeopathic मेडिसिन है ये सेक्सुअल कंप्लेंट के भीतर बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करती है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, कोई डाउट नहीं है। दोस्तों मैं मेरा चौदह वर्ष की प्रैक्टिस के दौरान इस मेडिसिन को बहुत बढ़िया तरीके से काम करते हुए मैंने देखा है। बड़ी से बड़ी इरेक्टाइल डिस्फंक्शन जैसे वेनोजेनिक इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो गया, आर्टरीजेनिक इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो गया, न्यूरोजेनिक इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो गया, ये सेक्सुअल प्रॉब्लम्स की कुछ बड़ी बड़ी कारण है, कुछ बड़ी बड़ी नामें हैं। इन तमाम कारण में मैंने काम करते हुए देखा हूँ इस मेडिसिन को। लेकिन दोस्तों जब आप कोई एक Homeopathic मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहते हो तो उस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले उसको इस्तेमाल करने का सही तरीका, सही विधि आपको पता होना चाहिए। आपको सबसे पहले तो यह पता करना पड़ेगा कि क्या वाकई में ये मेडिसिन मेरा प्रॉब्लम के लिए इंडिकेटेड है या नहीं। आपको सबसे पहले यह पता करना पड़ेगा, क्योंकि Homeopathy में एक ही प्रॉब्लम के लिए ढेरों मेडिसिन available होती है। इस तरह की प्रॉब्लम के लिए नुफुल लूटिया एक लौता मेडिसिन है ऐसा नहीं, और भी ढेरों मेडिसिन है। तो आपको सबसे बेस्ट सूट कौन सा मेडिसिन कर रहा है, आपका जो प्रॉब्लम है वो कौन सी मेडिसिन की ओर रुख कर रहा है, आपका समस्या जो सिम्टम्स है वो कौन सी मेडिसिन की सिम्टम्स से मैच कर रहा है, ये पता करना पड़ेगा पहले आपको। यदि आपका सिम्टम कम से कम sixty to seventy percent नुफुल लूटिया से मैच हो रहा है तभी जाकर नुफुल लूटिया आपको बहुत बढ़िया तरीके से आपको फायदा दे पाएगी, नहीं तो उतना अनुकूल रिजल्ट आपको नहीं मिल पाएगा नुफुल लूटिया से। तो सबसे पहले लक्षण को मैच करना है कि मेरा जो प्रॉब्लम है वो कौन सी मेडिसिन की ओर रुख कर रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं नुफुल लूटिया का कुछ सिम्टम्स बताऊंगा, कुछ कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स बताऊंगा। यदि आपका अंदर ये सिम्टम्स मैच हो रहा है तभी जाके आप नुफुल लूटिया को इस्तेमाल करिएगा, जैसे मैं बताता हूं आपको, तभी जाके आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन होने वाला है। नहीं तो हो सकता है आपका प्रॉब्लम किसी और मेडिसिन से इंडिकेटेड कर रहा है, वो आपको देखना पड़ेगा कि आपका जो प्रॉब्लम है वो कौन सी मेडिसिन की ओर रुख कर रहा है। तो नुफुल लूटिया का जो पहला सिम्टम है वो ये है कि दोस्तों पेशेंट कहता है कि सर मेरा जो लिंग है वो सिकुड़ गया है, वो छोटा हो गया है, पतला हो गया है, वो श्रिंक हो गया है, वो रिट्रैक्ट हो गया है। पेशेंट का ये कहना होता है कि सर मेरा पहले लिंग का साइज बहुत बढ़िया था, लेकिन अब मेरा लिंग का साइज फ्लैसिड कंडीशन में भी छोटा हो गया है, बिल्कुल पिचक सा गया है, छोटा सा हो गया है, रिट्रैक्ट हो गया है। तो नुफुल लूटिया का ये पहला सिम्टम है। तमाम तरह के सेक्सुअल प्रॉब्लम के साथ साथ पेशेंट ये कहेगा कि सर मेरा लिंग का जो साइज है वो छोटा हो गया है, पतला हो गया है, सिकुड़ गया है। नुफुल लूटिया का दूसरा सिम्टम होता है, पेशेंट को ऐसा फील होता है कि उसका जो जननांग है, उसका जो प्राइवेट पार्ट है वो बिल्कुल है ही नहीं, उसको ऐसा लगता है कि सुनपन लगता है, खालीपन सा उनको फील होता है। थर्ड जो सिम्टम होता है नुफुल लूटिया का वो ये है कि पेशेंट अगर हस्तमैथुन करने का प्रयास करता है, एक तो बहुत लेट से उनको इरेक्शन आता है, हल्का सा इरेक्शन आता है, बहुत प्रयास करने के बाद, हस्तमैथुन ट्राई करने के बाद, हाथ से रगड़ने के बाद, स्टिमुलेशन करने के बाद हल्का सा इरेक्शन आता है और हल्का सा इरेक्शन आने पर ही डिस्चार्ज हो जाता है। और डिस्चार्ज जो होता है, सीमन जो बाहर निकलता है, उस समय एक जो अच्छा अनुभूति होता है, एक जो आनंद मिलता है, वो जो संतुष्टि वाला जो फीलिंग होता है वो पेशेंट को मिल नहीं पाता है। कब सीमन बाहर निकल गया पेशेंट को पता भी नहीं चलता है। तो नुफुल लूटिया का ये थर्ड सिम्टम हो गया कि पेशेंट को बिल्कुल भी ऑर्गेज्म नहीं होता है। जब भी उसका सीमन डिस्चार्ज होता है तो उसको अंदर से जो प्लेजर मिलना चाहिए, एक जो आनंद मिलना चाहिए, संतुष्टि मिलना चाहिए, वो बिल्कुल भी उनको मिल, नहीं मिल पाता है। दोस्तों नुफुल लूटिया का जो फोर्थ सिम्टम है, फोर्थ सिम्टम ये है कि पेशेंट को स्पर्मेटोरिया यानी धात की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। बात करने पर, खांसने पर, छींकने पर या टॉयलेट करने पर हमेशा उनका इन्वॉलेंट्री एक जो अंदर से जो प्रोस्टेटिक फ्लूइड है वो बाहर निकलता ही रहता है। हमेशा एक प्रोस्टेटिक फ्लूइड, एक चिपचिपा सा पानी वहां से निकलता रहता है जिसका उसको पता भी नहीं चलता है। नुफुल लूटिया का जो फिफ्थ सिम्टम है, फिफ्थ सिम्टम कुछ इस प्रकार का है कि पेशेंट का जो अंडकोश है, जो जननांग है, जो प्राइवेट पार्ट है, उसको टच करने पर एकदम ठंड सा उनको महसूस होता है, एकदम आइसी कोल्ड उनको महसूस होता है। तो नुफुल लूटिया का ये पांच प्रमुख सिम्टम होता है। यदि आपका अंदर ये सिम्टम्स मैच होता हुआ दिख रहा है तो नुफुल लूटिया को बेशक आप मदर टिंचर के फॉर्म में आप लेकर आइए। इसका पंद्रह पंद्रह बूंद सुबह दोपहर शाम आप इस्तेमाल करिए। नॉर्मल पानी के साथ आपको इसको मिक्स करके आपको पीना है। कृपया करके आपको गर्म पानी या लुकवार्म वाटर के साथ मिला के आपको नहीं पीना है। नॉर्मल वाटर जो हम लोग घर में पीते हैं उसी पानी के साथ आपको मिक्स करके, हाफ कप पानी के साथ मिक्स करके आपको पी लेना है। अब यहाँ पर एक बात शायद ही किसी यूट्यूब डॉक्टर्स ने आप लोगों को आज तक बताया होगा कि सिर्फ नुफुल लूटिया मदर टिंचर को ही इस्तेमाल करने से आपका काम नहीं चलने वाला। आपको नुफुल लूटिया के साथ साथ उसकी जो कॉम्प्लीमेंट्री ड्रग है उसको भी आपको ऐड करना पड़ेगा। आपको नुफुल लूटिया मदर टिंचर इस्तेमाल करने के साथ साथ पैरेलली नुफुल लूटिया का जो कॉम्प्लीमेंट्री ड्रग है उसको भी आपको इस्तेमाल करना स्टार्ट करना होगा, तभी जाके आपका प्रॉब्लम जल्द से जल्द ठीक हो पाएगा। तो नुफुल लूटिया का जो कॉम्प्लीमेंट्री ड्रग है वो है एग्नस कैस्टस। तो आपको एग्नस कैस्टस को भी थर्टी पोटेंसी में आपको लेकर आना है और उसका दो बूंद दो चम्मच पानी के साथ मिलाकर आपको सात दिन में एक बार लेना है, वंस इन सेवन डेज, यानी हफ्ते में एक बार आपको लेना है एग्नस कैस्टस। दो बूंद दो चम्मच पानी के साथ मिलाकर आपको पी लेना पड़ेगा, रिपीट नहीं करना है, वंस इन सेवन डेज। और जो आपका नुफुल लूटिया है वो आप रेगुलरली हर दिन खाएंगे, दिन में तीन बार पंद्रह पंद्रह बूंद करके। तो ये है दोस्तों नुफुल लूटिया को इस्तेमाल करने का सही तरीका।
अगर ये सिम्टम अगर आपका अंदर मैच हो रहा है तभी जाके आप इस्तेमाल करिए नुफुल लुटिया को, और तभी जाके नुफुल लुटिया काम भी करेगी बढ़िया तरीके से। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। So thank you very much and have a good.